इस दौरे के दौरान सऊदी हुकाम ने पहली बार भारतीय वफ्द को मस्जिद नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दौरा भी करवाया, जिसकी
saudi arabia के मदीना शहर में भारतीय मंत्री smriti irani ने दौरा किया। ऐसा पहली बार है जब मदीना शहर में कोई गैर मुस्लिम भारतीय प्रतिनिधिमंडल पहुंचा।
केंद्रीय मंत्री smriti irani का सऊदी दौरा पाकिस्तान समेत कई और मुस्लिम देशों में विवादों की वजह बन गया और इस दौरान उन्होंने ना ही सिर को ढका था और ना ही कोई हिजाब पहना था।
अपने।
इसको लेकर।
दोस्तों, इंडियन वज़ीर smriti irani का दो रोज़ा दौरा इस वक्त सोशल मीडिया पर तवज्जो का मरकज़ बना हुआ है। इस दौरे पर इन्होंने अपने बकौल मदीना का तारीख़ी सफ़र किया और वो मस्जिद नबवी, जबल ओहद और मुसलमानों की पहली मस्जिद मस्जिद कुबा भी गईं। इन्होंने एक्स यानी साबिका TWITTER पर इस दौरे पर सऊदी हुकाम का शुक्रिया अदा किया और इसे इंडिया और saudi arabia के दरमियान सकाफ़ती और रूहानी राब्तों का आगाज़ करार दिया। इंडियन सोर्सेस में ये कहा गया है कि ये ऐसा पहली बार हुआ है कि मदीना में किसी गैर मुस्लिम ग्रुप का इस्तकबाल किया गया हो और smriti irani को पहली हिंदू ख़ातून का एज़ाज़ दिया जा रहा है जो मदीना होकर आई हैं। यहाँ अब ये सवाल बनता है कि जब इस्लाम में हरम के अंदर किसी भी गैर मुस्लिम का दाखिला मना है तो फिर एक हिंदू ख़ातून को मस्जिद नबवी की ज़ियारत की इजाज़त क्यों दी गई है? क्या इस्लाम मक्का और मदीना में किसी गैर मुस्लिम को दाखिल होने से रोकता है? इसके बारे में उलमा इकराम क्या फरमाते हैं और इस दौरे के आने वाले वक्त में क्या असरात साबित होंगे? इंशाअल्लाह अल्लाह की मदद और नुसरत से Rah e Hidayat की इस वीडियो में हम इन्हीं सवालात को जानने की कोशिश करेंगे। तो दोस्तों आइए देखते हैं वीडियो। अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं Rah e Hidayat TV और मैं हूं रज़ा मकसूद। तमाम तारीफ़ें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के लिए कि जिसने हमें ईमान की नेमत से सरफराज फरमाया और बेहद दुरूद व सलाम जनाब रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर कि जिनको अल्लाह ने सरताज रसूल और ख़ातमुन नबीयीन बनाया। दोस्तों, ग्लोबल पॉलिटिक्स पर नज़र डालें तो पिछले कुछ अरसे में जनूबी एशिया के ख़ित्ते के बड़े मुल्क भारत पर बहुत से इस्लामी ममालिक की मोहब्बत साफ दिखाई देगी। Indian prime minister Narendra Modi Middle East के दौरे पर हों तो इनके इस्तकबाल में गैर मामूली गर्मजोशी होती है। यूँ समझ लीजिए कि पलकें बिछाई जाती हैं और मंदिरों के इफ्तिताह से लेकर सरकारी ऑनर्स तक सब कुछ मोदी पर निछावर किया जाता है। गुज़िश्ता साल अक्टूबर की सात तारीख फ़लस्तीनियों के लिए क़यामत खेज़ साबित हुई और इजरायली हमलों ने बस्तियों की बस्तियां तबाह कर दी, लेकिन आलमी ज़मीन तो छोड़िए, मुस्लिम उम्मा नाम की चीज़ भी ढूंढने से नहीं मिली। कत्ल व गारतगिरी अपनी जगह, लेकिन ज़िंदगी तो चलती रहती है ना। शायद इसी वजह से saudi arabia में फिल्मी मेले और सकाफ़ती प्रोग्राम्स पूरे जोशो खरोश के साथ जारी थे। बात यहीं तक रहती तो गवारा था, लेकिन इसी दौरान पेशरफ्त सामने आई जिसने सोशल मीडिया पर तूफान बरपा कर दिया और वो था भारत की अक़लियती अमूर की वज़ीर और हिंदुत्व की कट्टर हामी smriti irani का मदीना का दौरा। यहाँ मैं आपको बताता चलूँ कि smriti irani की वजह शोहरत सास बहू और घरेलू साजिशों से भरा हुआ टीवी शो, क्योंकि सास भी कभी बहू थी। smriti irani ने मुसलमान दुश्मन जमात भारतीय जनता पार्टी यानी बीजेपी के कंधों पर सवार होकर सियासत के मैदान में कदम रखा और आज वो भारतीय वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी के करीबी हलके की ताकत तरीन वज़ीर के तौर पर जानी जाती हैं। उनकी मुसलमानों से दुश्मनी भी ढकी छुपी नहीं है, जिसका इजहार वो बहुत बार कर चुकी हैं। अब हम इस दौरे की असल वजह की तरफ आते हैं। यहाँ आपको बताता चलूँ कि smriti irani के साथ जूनियर वज़ीर ख़ारजा वी मुरलीधरन और एक ग्रुप भी इस दौरे में शामिल है। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक सऊदी हुकूमत ने ग्रुप को smriti irani की रिक्वेस्ट पर मदीना के तीनों मकामात का दौरा करने की खुसूसी इजाज़त दी और मीडिया के मुताबिक smriti irani अपने ग्रुप के साथ सऊदी हुकाम से मुलाकात में हज 2024 से मुतल्लिक वीज़ा पॉलिसी और सहूलियात से मुतल्लिक तबादला ख्याल किया। दोनों ममालिक के दरमियान इस हवाले से एक मुआहिदा भी तय पाया। मुआहिदे के मुताबिक भारत का हज कोटा एक लाख पचहत्तर हज़ार और पच्चीस है, जिनमें से पैंतीस हज़ार पाँच आज़मीन हज ग्रुप ऑपरेटर्स जबकि एक लाख चालीस हज़ार बीस हज कमेटी ऑफ इंडिया के ज़रिए हज का सफ़र तय करेंगी। खैर दोस्तों, अब हम इस सवाल की तरफ आते हैं कि क्या कोई गैर मुस्लिम मक्का या मदीना में दाखिल हो सकता है? अल्लाह पाक का इरशाद है कि मुशरिक तो बस नापाक हैं, इसलिए वो इस साल के बाद मस्जिद हरम शरीफ के करीब न आने पाएँ। इस आयत के ज़रिए मुशरिकीन को मस्जिद हरम शरीफ के करीब आने से मना फरमा दिया गया है। हज़रत imam abu hanifa रहमतुल्लाह अलैह ने इसका मतलब ये बयान फरमाया है कि मुशरिकीन को अगले साल से हज करने की इजाज़त नहीं होगी, इसलिए कि इस आयत करीमा को इम्प्लीमेंट करने के लिए जनाब रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत अली रज़ी तआला अन्हु से जो ऐलान करवाया, इसके अल्फाज ये थे कि इस साल के बाद कोई मुशरिक हज नहीं कर सकेगा। इससे ये मालूम हुआ कि हरम शरीफ के करीब ना आने के मायने ये हैं कि वो हज ना करें। ये ऐसा ही है जैसे मर्दों से कहा गया है कि वो मखसूस दिनों में औरतों के करीब ना जाएं, और मुराद ये है कि इनसे जिमा यानी सेक्सुअल इंटरकोर्स ना करें। चुनाचे औरतों के करीब जाना मना नहीं है। इसी तरह कुफार हज तो नहीं कर सकते, लेकिन किसी और ज़रूरत से हरम शरीफ या किसी और मस्जिद में इनका दाखिला बिल्कुल मना नहीं है, क्योंकि कई मौक़ों पर यह साबित है कि जनाब रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने गैर मुस्लिमों को मस्जिद नबवी में दाखिल होने की इजाज़त दी। अलबत्ता imam shafi और इमाम अहमद बिन हम्बल फरमाते हैं कि इस आयत की रूह से पूरी मस्जिद हरम शरीफ में कुफ़ार का दाखिला मना है, बल्कि इमाम मालिक के नज़दीक दूसरी किसी मस्जिद में भी किसी काफिर का दाखिला जायज़ नहीं है। हदूद हरम शरीफ के अलावा मसलन मदीना मुनव्वरा वगैरह में गैर मुस्लिमों का दाखिला मना नहीं है। ये हम में से बहुत से लोगों की गलत फहमी है कि हम ये समझते हैं कि मदीना मुनव्वरा में भी गैर मुस्लिमों का दाखिला मना है, जबकि इनका कमर्शियल, कंस्ट्रक्शन और हुकूमती कामकाज वगैरह के लिए आर्जी तौर पर यहाँ आना जायज़ है। अलबत्ता इनका यहाँ मुस्तकिल आबाद और रिहाइश इख्तियार कर लेना मना है।
खैर दोस्तों, आखिर में मैं सिर्फ इतना कहूँगा कि एक बात जो काबिल गौर है वो ये है कि भारतीय ग्रुप ने smriti irani की क़यादत में saudi arabia मदीना मुनव्वरा का दौरा एक ऐसे वक्त में किया है जब इंडियन सिटी अयोध्या में तारीखी बाबरी मस्जिद की जगह आलीशान मंदिर की तामीर मुकम्मल हो चुकी है। बॉलीवुड के अदाकारों से लेकर दुनिया के अमीर तरीन कारोबारी शख्सियात समेत सब मंदिर की इफ्तिताही तकरीब में शिरकत करेंगे, जिसके मेहमान खुसूसी भारतीय प्राइम मिनिस्टर होंगे। बाबरी मस्जिद को 1992 में हिंदू इंतहा पसंद गुंडों ने शहीद कर दिया था और नरेंद्र मोदी मस्जिद की शहादत और मंदिर की तामीर की मुहिम में शामिल थे। खैर, बहुत से ऐसे लोग भी हैं जिनका ये ख्याल होगा कि अगर smriti irani madina मुनव्वरा चली गई हैं तो कौन सी क़यामत आ गई है, मस्जिद नबवी या हरम शरीफ के अंदर तो नहीं गई ना। यकीनन कुछ चीज़ें अखलाकी या कानूनी तौर पर जायज़ होती हैं, लेकिन मदीना मुनव्वरा में खड़े होकर smriti irani जैसी बायस्ड औरत का तस्वीर बनवाना हर किसी इतना सादा मामला नहीं। ये विज़िट और इसकी टाइमिंग आने वाले वक्त में गहरे नताइज पैदा करेगी। ओवरऑल अगर हम जायज़ा लें तो साफ दिखाई देता है कि मुसलमान ममालिक की हुकूमतों की पॉलिसियाँ अब मज़ीद लिबरल हो चुकी हैं और अमलन मुस्लिम उम्मा जैसी कोई चीज़ अपना वजूद ही नहीं रखती। दुनिया भर में तेज़ी से बढ़ता इस्लामोफोबिया जहां आम मुसलमानों की ज़िंदगी मुश्किल बना रहा है, वहीं मुसलमान ममालिक की जानिब से मुसलमान मुखालिफ कुव्वतों के लिए नरम गोशा और गर्म जोशी क्या गुल खिलाएगी, इसका अंदाज़ा करना मुश्किल नहीं होना चाहिए। खैर दोस्तों, अगर आप ये जानना चाहते हैं कि हिंदुत्व यानी ये आरएसएस क्या है और इनकी आइडियोलॉजी क्या है, तो ये वीडियो देखना मत भूलिएगा।